नमस्कार दोस्तों, Arti ki Rasoi में आप लोगों को स्वागत है। तो आ रहे हैं बहुत सारे फेस्टिवल, और फेस्टिवल में मीठा खाना तो बनता है, या घर में बनाइए या बाहर से लाइए। तो चलिए इस फेस्टिवल आप घर में ही बहुत सारे मिठाई बनाइए और फेस्टिवल का मजा लीजिए। तो देखिए ये आप लोग को देख रहे होंगे मूंग दाल मैं ले रही हूँ। तो मूंग दाल से मैं क्या बनाऊंगी, हलवा नहीं, मूंग दाल से मैं हलवा बिल्कुल नहीं बनाऊंगी। आज मैं मूंग दाल से, मूंग दाल से मैं रस बड़े बनाऊंगी। जो आप बड़े को दही में डालते थे ना, वो बड़े को आप रस में आज डालिए और देखिए उसका कमाल कितना टेस्टी लगता है। तो चलिए यहाँ पर मूंग, एक कप मूंग दाल को मैं भिगो ली हूँ तीन से चार घंटे, और उसको मैं, ए, मिक्सर ग्राइंडर में डालकर अच्छा से स्मूथ पेस्ट में तैयार कर लूँगी। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालिएगा, बिना पानी के इसको पीसिएगा, अच्छे से पिस जाता है। अगर आपको नहीं पिस रहा है तो एक आध चम्मच आप डाल सकते हैं। और यहाँ पर देखिए मैं डाल रही हूँ ये पनीर, सौ ग्राम पनीर है। ये रेसिपी है नॉर्थ इंडिया के ट्रेडिशनल डिश है। इसमें पनीर नहीं पड़ता है, मावा पड़ता है, लेकिन एक बार आप पनीर डाल के देखिएगा बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और देख रहे हैं ना कितना अच्छा टेक्सचर आया है, कितना अच्छा कलर, जैसे लग रहा है कि ये क्रीम है। तो हाँ, एक क्रीम ही बन जाता है बिल्कुल। अभी इसको फेंटिएगा ना तो बिल्कुल क्रीम बन जाएगा। ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनता है और फेस्टिवल आ रहे हैं तो आप लोग भी घर में बनाकर एंजॉय कीजिए। और फेस्टिवल में तो बाहर मार्केट में मिठाई में बहुत सारे मिलावटी हो जाते हैं, तो घ-, क्यों ना घर में बनाकर और फेस्टिवल का मजा लिया जाए। तो चलिए इसको देखिए मैं कैसे फेंट रही हूँ। मेन ट्रिक है यहाँ पर यही है कि आप फेंटिएगा इसको जब ना तो एक डायरेक्शन में फेंटिएगा, ऐसे नहीं कि चारों तरफ से घुमाइएगा। मैं वो दिखाने का प्रयास कर रही हूँ वीडियो में आप लोग को कि चारों तरफ से नहीं घुमाना है, बस एक डायरेक्शन में, अ, घुमाना है हाथ को, तभी आपके, अ, जो रस बड़े हैं वो स्पंजी बनेंगे और रस अंदर तक घुसेंगे। देख रहे हैं फेंटने जब मैं दस से बारह मिनट इसको मैं फेंटी हूँ और फेंटने में जैसे देखिए कितना एक क्रीमी हो गया, बिल्कुल क्रीम की तरह लग, लग रहा है, जैसे केक पर क्रीम होता है ना वैसा क्रीम की तरह हो गया है। तो जितने इसको फेंटिएगा ना उतने क्रीम की तरह होते जाएगा। तो कम से कम आपको दस से बारह मिनट तो फेंटना ही है। अगर आपको लगे कि अभी नहीं स्पंजी बना है, नहीं क्रीम जैसा बना है, तो आपको दो चार मिनट और फेंट लीजिएगा। तो चलिए मेरा तो यहाँ पर पेस्ट बनकर तैयार हो गया था मूंग दाल वाला। अब यहाँ पर मैं सीरा बना ले रही हूँ चीनी का। तो यहाँ पर मैं एक छोटा कटोरा से मैं ची-, अ, चीनी ली हूँ और उसी से नाप कर मैं यहाँ पर पानी, एक कटोरा पानी ले ली हूँ, क्योंकि घोल को ना ज़्यादा पतला नहीं करना है, बस गाढ़ा रखना है चीनी को, और कोई तार की चाशनी भी नहीं बनानी है, बस इसको गाढ़ा, चीनी को घुलने तक बस गाढ़ा कर लेना है। और यहाँ पर मैं कुछ केसर के धागे डाल दे रही हूँ, जिससे कलर भी अच्छा आएगा और फ्लेवर भी आएगा। तो देखिए मेरा जो चाशनी था वो लगभग बनके तैयार हो गया था। मैं चेक कर रही थी कि अ, सही हुआ है कि नहीं। तो यहाँ पर थोड़ा सा पतला था, अभी इसको थोड़ा सा और गाढ़ा कर देंगे। और उधर मेरा चाशनी तब तक गाढ़ा हो रहा था। यहाँ पर देखिए मेरा तेल भी गर्म हो गया था। मैं ट्राई कर रही थी कि ये तेल गर्म हुआ है कि नहीं। तो तेल को ज़्यादा हाई नहीं रखना है, मीडियम रखना है गर्म। और यहाँ पर, अ, जो मेरा पेस्ट था, उसे मैं रस बड़े बना रही हूँ। देखिए कितने अच्छे से बन रहे हैं और ये कितने फूल रहे हैं। देख रहे हैं ना, फूलने की वजह से ना ऊपर से फट जा रहा है, इतना ये फूल रहा है, क्योंकि इसका पेस्ट ना बहुत अच्छा तरीका से बना था। मतलब ये बहुत अच्छे तरह से मैं इसको फेंटी थी। एक ही डायरेक्शन में फेंटिएगा, दोनों डायरेक्शन में नहीं फेंटिएगा। एक डायरेक्शन में फेंटने से क्या होता है ना, इसमें एयर भर जाता है और एयर भरने भरने की वजह से ना रसबड़े ना बिल्कुल फ्लफी बनते हैं, बिल्कुल स्पंजी बनते हैं। देख रहे हैं पनीर डालने की वजह से कितना अच्छा कलर आया है। आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगेगा। चलिए अब इसको मैं रस में डाल देती हूँ, जो मैं सीरा बनाई हूँ उसमें मैं डाल देती हूँ। गरम गरम ही डालिएगा, निकाल के तुरंत रस में डाल दीजिएगा, तभी इसमें रस अच्छे से घुसेंगे। देखिए यहाँ पर मेरा रस तैयार था, हल्का सुसुम था, हल्का ठंडा भी हो गया था, बहुत ज़्यादा गर्म में भी नहीं डालना है, सीरा थोड़ा सा सुसुम होना चाहिए। और डालकर ढक दीजिएगा और चार से पाँच घंटे छः घंटे या ओवरनाइट आप ढक कर छोड़ दीजिएगा, तब देखिए इसका कितना अच्छा आपका टेक्सचर आता है, कितना अच्छा आपका रसबड़ा तैयार होता है। तो वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए।